Hello student, how are you? I hope आप सभी ठीक होंगे। तो आज से हम एक्सरसाइज टू सी के क्वेश्चन नंबर वन से आपको बताएंगे। ओके बेटा, Selina Concise Physics class ninth exercise two C के न्यूमेरिकल्स की बात हो रही है ICSE बोर्ड के लिए। ठीक है, देखो पहला क्वेश्चन क्या कह रहा है। कह रहा है a body start from rest with a uniform acceleration of 2 metre per second square, find the distance covered by the body in 1 second. First of all, exercise two C के जितने भी न्यूमेरिकल्स हैं वो इक्वेशन ऑफ मोशन पे बेस्ड हैं। इक्वेशन ऑफ मोशन 3 होती हैं, ऐसे होती तो 4 है, लेकिन आपके कोर्स में 3 दी हुई है और चौथी आपको क्लास 11 में पढ़ने को मिलेगा। ठीक है, अगर आप इनके साइंस लेते हो तो। ठीक है, देखिए पहले इक्वेशन ऑफ मोशन हम जान लेते हैं, उसके बाद उसी के बेस पे आपके सारे क्वेश्चन हैं। ठीक है, देखो कैसे होगा। इक्वेशन ऑफ मोशन क्या होता है बेटा? मोशन के लिए बेटा 3 इक्वेशन डिराइव की गई है। इक्वेशन ऑफ मोशन, ठीक है, पहली इक्वेशन है v is equal to u plus A T. ठीक है, सेकेंड इक्वेशन है बेटा s is equal to U T plus half A T square, और थर्ड इक्वेशन है बेटा v square is equal to U square plus में टू ए एस। सारे <clears throat> वेरिएबल का मतलब भी जान लो। V तो आप जानते हो फाइनल वेलोसिटी, u का मतलब इनिशियल वेलोसिटी, a का मतलब एक्सेलरेशन, t का मतलब टाइम टेकन और s का मतलब है यहाँ पे डिस्टेंस ट्रेवल्ड। ठीक है, समझ में आया? बस यही आपके पांच हैं बेसिकली, पांच सिंबल का इस्तेमाल हुआ है, पांच वेरिएबल का, और सबका मतलब जो मैंने बताया वो है। अब देखिए क्वेश्चन में पहले गिवन क्या है। सबसे पहले हम क्वेश्चन में क्या लिखेंगे, क्या लिखेंगे बेटा कि हमको क्वेश्चन में क्या-क्या दिया हुआ है, क्या-क्या पूछा गया है। कह रहा है a body start from rest. जब भी कोई चीज रेस्ट से स्टार्ट करेगी तो उसके u की वैल्यू क्या हो जाएगी बेटा, जीरो हो जाएगी, जीरो मीटर पर सेकेंड। ठीक है, एक्सेलरेशन दिया हुआ है, एक्सेलरेशन क्या दिया है, 2 मीटर पर सेकेंड स्क्वायर, क्लियर है। टाइम दिया हुआ है, टाइम कितना दिया हुआ है बेटा, 2 सेकेंड। आपसे पूछा क्या है, आपसे एस, एस का मतलब डिस्टेंस पूछा है। देखो क्वेश्चन में कहा है ना, find the distance covered by the body in 2 second. तो एस के लिए हम कौन सा फॉर्मूला लगाएंगे, सेकंड इक्वेशन ऑफ मोशन लगाएंगे, लगा दीजिए। एस इज इक्वल टू होगा बेटा यू टी प्लस में हाफ ए टी स्क्वायर। चलिए रखते हैं, यू की वैल्यू क्या है, 0 दी हुई है इनटू में, टी की वैल्यू क्या दी है, 2 दी है, इसको ब्रैकेट में रख दें प्लस में हाफ ए की वैल्यू क्या दी है, 2 मीटर पर सेकंड स्क्वायर, यूनिट नहीं लिखेंगे, ठीक है।
टी कितना दिया है? टू। तो टी का स्क्वायर यानी टू इंटू में टू, टी का स्क्वायर, टी की वैल्यू टू है यानी टू का स्क्वायर, टू का स्क्वायर कितना होता है? फोर होता है, या टू इंटू में टू भी आगे, आगे आप लिख सकते थे। क्लियर है? अच्छा, ये टू से टू तो कैंसिल आउट हो जाएगा, जीरो में टू को मल्टीप्लाई करेंगे तो जीरो ही रहेगा और प्लस में क्या बचेगा? फोर वन ज़ा फोर बचेगा। आंसर कितना आ गया? फोर आ गया। डिस्टेंस है तो किसमें आएगा? मीटर में आएगा, जाहिर सी बात है। समझ में आया अच्छे से? कोई दिक्कत वाली बात तो नहीं है। देख लो बेटा, आसान है, बस इसी इक्वेशन ऑफ मोशन पे आपके सारे क्वेश्चन बेस्ड हैं, ठीक है। इसको आप ध्यान रखिएगा थोड़ा। चलिए इसके बाद अपना नेक्स्ट क्वेश्चन करेंगे, समझना बेटा थोड़ा सा। देखो क्या लिखा है, कह रहा है a body start with an initial velocity of 10 metre per second and acceleration 5 metre per second square, find the distance covered by it in 5 second. बहुत आसान क्वेश्चन है, सॉल्यूशन देखो इसका। फर्स्ट ऑफ ऑल हम क्या करेंगे, जो जो हमको वैल्यू गिवन होगी उसको लिख लेंगे। कह रहा है a body start with an initial velocity of 10 metre per second. यहाँ पे इनिशियल वेलोसिटी यानी यू की वैल्यू दी हुई है, कितना दिया हुआ है? 10 मीटर पर सेकेंड। एक्सेलरेशन कितना दिया है बेटा? 5 मीटर पर सेकेंड स्क्वायर। और टाइम कितना दिया है बेटा? 5 सेकेंड दिया है, ठीक है ना। आपसे पूछ क्या रहा, पूछ रहा है डिस्टेंस कवर्ड, तो डिस्टेंस कवर्ड के लिए फॉर्मूला कौन से लगाते हैं, जो प्रीवियस क्वेश्चन में लगाया है, S is equal to U T plus half A T square. U कितना दिया है? 10 दिया है। टी कितना दिया है? 5 दिया है, ठीक है। You into T plus में हाफ ए कितना दिया था? 5 दिया था, ठीक है। टी कितना दिया है? 5 दिया है। यहाँ पे 5 का स्क्वायर करोगे तो हो जाएगा बेटा 25। 5 का स्क्वायर कितना होता है? 5 5 से 25 होता है, ठीक है। 10 को 5 से मल्टीप्लाई किया, आया 50 प्लस में 25 को 5 से मल्टीप्लाई करेंगे आ जाएगा 125 अपॉन में 2, ठीक है। ये हो जाएगा 50 प्लस में 125 को 2 से डिवाइड करो कितना आएगा, टू सिक्स ज़ा ट्वेल्व, टू टू ज़ा फोर, पॉइंट लगेगा, रिमाइंडर 1 बचेगा, पॉइंट लगेगा, 10 हो जाएगा, टू फाइव ज़ा टेन हो जाएगा। 50 और 62.5 को प्लस कर दोगे तो एस की वैल्यू क्या आ जाएगी बेटा, एस की वैल्यू आपकी आ जाएगी 2 में 0 ऐड करेंगे तो 2 ही रहेगा, 6 में 5 ऐड कर देंगे तो 11 हो जाएगा और पॉइंट में 5 मीटर में आएगा, 112.5 मीटर आएगा। क्लियर है अच्छे से, कोई दिक्कत वाली बात तो नहीं है। चलिए इसके बाद अपना नेक्स्ट क्वेश्चन करेंगे। देखो क्या कह रहा है, कह रहा है a vehicle is accelerating on a straight road, its velocity at any instant is 30 kilometre per hour after 2 second, it is 33.6 kilometre per hour and after further 2 second it Is three seven sorry thirty seven point two kilometre per hour. Find the acceleration of vehicle in metre per second. ठीक है, is the acceleration uniform? समझना बेटा अच्छे से, ओके। यहाँ पे कोई भी दिक्कत वाली बात नहीं है। यहाँ पे आपको बेसिकली दो केस दिए हुए हैं। दो केस कौन कौन से हैं जरा देख लो। केस वन और यहाँ पे केस टू, ठीक है। केस वन में बेटा u की वैल्यू दी हुई है थर्टी किलोमीटर पर आवर और v की वैल्यू दी हुई है thirty three point six kilometre per hour. Clear है। केस टू में बेटा u की वैल्यू दी हुई है thirty three point six kilometre per hour, okay, और v की वैल्यू दी हुई है thirty seven point two kilometre per hour, ठीक है। टाइम दोनों में दो दो सेकंड का लिया गया है, दो सेकंड टाइम लिया गया है, दो सेकंड। आपसे पूछ रहा है एक्सेलरेशन बताओ मीटर पर सेकंड में। उसके बाद पूछ रहा है क्या एक्सेलरेशन यूनिफॉर्म है। अच्छा, अब एक बात समझना, अगर एक्सेलरेशन दोनों केस में सेम आया तब तो यूनिफॉर्म होगा, अदरवाइज नॉन यूनिफॉर्म होगा, पहली चीज। और दूसरी चीज मीटर पर सेकंड में पता लगाना है एक्सेलरेशन, तो पता कर लेंगे बेटा, क्या दिक्कत वाली बात है। एक चीज और समझना, एक्सेलरेशन का फॉर्मूला तो आप जानते हो क्या होता है, v minus you upon में टी, ठीक है। अब देखो दोनों ही केस में सेम फॉर्मूला लगेगा। पहले तो हम देखेंगे, अच्छा एक बात और समझना, एक बात समझिएगा, ये आपको किलोमीटर पर आवर में दिया है और आपसे मीटर पर सेकंड में पूछ रहा है, तो समझना एक तरीका तो ये है कि आप इसको पहले मीटर पर सेकंड में कन्वर्ट कर लो, मीटर पर सेकंड में कन्वर्ट कर सकते हो, मैंने ट्रिक आपको बताया ही है, अगर आप मुझसे पढ़ के आए हैं या कहीं से भी पढ़ के आए हैं, ट्रिक क्या होती है, बड़े से छोटी यूनिट में जा रहे हैं तो छोटी यूनिट में जा रहे हैं तो न्यूमरेटर में क्या होगा, छोटा नंबर होगा, तो फाइव अपॉन में एटीन हो जाएगा। और अगर यही मीटर पर सेकंड से किलोमीटर पर आवर में जाते तो बड़ी यूनिट में हम कूद रहे हैं, कन्वर्ट हो रहे हैं, तो ऊपर बड़ा नंबर रख देते तो एटीन अपॉन में फाइव हो जाता, ठीक है। बस यही सिंपल सी चीज़ थी, ठीक है ना। एक तरीका तो यह है कि आप इसको पहले कन्वर्ट कर लो उसके बाद करो। लेकिन एक बात और समझना, जहां पे भी डिफरेंस की बात आती है, समझना मेरी बात, जहां पर भी डिफरेंस की बात आती है, किसकी बात आती है, डिफरेंस की, ठीक है, वहां पे आपकी एंटिटी चाहे कन्वर्ट करो चाहे ना करो, डिफरेंस सेम होता है। क्या होता है, डिफरेंस सेम होता है, ठीक है।
आप देखो, समझना बेटा अच्छे से, ओके। देखो चलो कर लेते हैं इसके बाद। V की वैल्यू कितनी दी है, 33.6 माइनस में u की वैल्यू कितनी दी थी, 30 दी थी, अपॉन में टाइम कितना दिया था, 2 दिया था, ठीक है। 33.6 में से अगर आप 30 माइनस करोगे तो आंसर आएगा 3.6 अपॉन में 2। क्लियर है? आंसर कितना आ जाएगा, 1.8। कितना आ गया बेटा, 1.8 आया है। क्लियर है? लेकिन एक बात समझिएगा, पहले आपने एक्सेलरेशन निकाल लिया ना, चलिए इसमें भी निकाल लेते हैं एक्सेलरेशन। सेम फॉर्मूला लगेगा, v minus you upon में t, ठीक है। V कितना है यहाँ पे, 37.2 है, u कितना है, 33.6 है, अपॉन में 2। ये 12 हो जाएगा, 12 में तो 6 बच माइनस करेंगे तो 6 बचेगा, ठीक है। ये कितना हो जाएगा आपका, ये कितना हो जाएगा, 6 हो जाएगा, 6 में से 3 जाएगा तो 3 बचेगा, यानी 3.6 अपॉन में 2 आएगा। इसको सॉल्व करोगे आंसर कितना आएगा, 1.8। लेकिन अब जाहिर सी बात है आपका दोनों केस में एक्सेलरेशन तो सेम आ रहा है, यानी आप लिख सकते हो therefore it is, it is uniformly, it is uniformly accelerated motion, it is uniformly accelerated, accelerated motion. ये आपका एक यूनिफॉर्मली एक्सेलरेटेड मोशन है, आप ये तो कह सकते हो। लेकिन आपसे ये भी कह रहा था कि एक्सेलरेशन पता लगा, वो भी किसमें पता लगाना है, मीटर पर सेकंड में पता लगाना है। किसमें पता लगाना है, मीटर पर सेकंड में। तो मेरी बात समझना, ये जो आपका आया है ना, ये किसमें आएगा, ये आपका आएगा किलोमीटर पर आवर और पर सेकंड। ये चीज समझ रहे हो आप? अरे भैया ऊपर की यूनिट किलोमीटर पर आवर में थी जब दोनों का डिफरेंस निकाला, और नीचे सेकंड में दिया था, तो किलोमीटर पर आवर पर सेकंड आएगा ये। किलोमीटर पर आवर को आप मीटर पर सेकंड में कन्वर्ट कर लो, आपका acceleration metre per second square में आ जाएगा। मीटर पर सेकंड स्क्वायर होगा, मीटर पर सेकंड में तो एक्सेलरेशन हो ही नहीं सकता, वो तो स्पीड की यूनिट है, ठीक है। कर लेते हैं चलिए। अच्छा, किलोमीटर पर आवर को मीटर पर सेकंड में कैसे कन्वर्ट करते हो, ये तो अभी आपको बताया था। देखो बड़े से छोटी यूनिट की तरफ जा रहे हैं, समझना मेरी बात, बड़े से हम लोग छोटे यूनिट की तरफ से जा रहे, जा रहे हैं, तो न्यूमरेटर में क्या रखेंगे, छोटा नंबर रखेंगे। तो 1.8 को हम मल्टीप्लाई कर देंगे 5 अपॉन में 18 से, ठीक है। देखो पॉइंट हटाएंगे जीरो बढ़ जाएगा एक, या नीचे टेन लिख लो। एट्टीन से एट्टीन कैंसिल आउट हो गया, फाइव अपॉन में टेन है, इसको सॉल्व करेंगे आंसर कितना आएगा, zero point five metre per second square. इसको भी अगर कन्वर्ट करोगे तो पलट के ये भी इसी में आ जाएगा, ठीक है। चाहो तो सेम चीज़ यहाँ भी कर सकते हो, ठीक है ना। ये आपका किस में आया था, किलोमीटर पर आवर पर सेकंड में आया था। अच्छा, शुरू में मैंने क्यों नहीं किया बेटा, अगर शुरू में आप मीटर पर सेकंड में करते तो आपको चारों को अलग-अलग कन्वर्ट करना पड़ता है, उससे आपका टाइम वेस्ट होता है, इस वजह से मैंने डायरेक्ट ऐसे किया है, ठीक है। पॉइंट हटाएंगे जीरो बढ़ेगा नीचे, एट्टीन से एट्टीन कैंसिल आउट होगा, ये भी कितना आ जाएगा, zero point five metre per second square. तो एक्सेलरेशन बेटा zero point five metre per second square हो जाएगा, दोनों के इसमें एक्सेलरेशन सेम है, तो आपका ये यूनिफॉर्मली एक्सेलरेटेड मोशन है। ओके बेटा स्टूडेंट, अगर आपको वीडियो पसंद आए तो इसको लाइक करें, कमेंट करें, शेयर करें और इस वीडियो को उन बच्चों तक जरूर पहुंचाएं जो कोचिंग को अफोर्ड नहीं कर सकते। Thank you.